हेलो फ्रेंड्स यह हमारा लैपलस टांस्वर्मेशन के सीरीज का नाइंट वीडियो है इसमें हम सीखेंगे लैपलस टांस्वर्मेशन आफ इंटेग्रल लैपलस टांस्वर्मेशन आफ इंटेग्रल अच्छली होता क्या है हमें पहले फ्त के टर्म में टिकेटर में एक फंस प्र percentages को ऐसे करें कि और था हमने लास्स वीडियो में इंवर्स भी पढ़ाद हूं ज्यानती है कि अगर इसका इंवर्स निकाले तो तो यह वाला फंसन है इसका सप्षाण दूरे का चामिंदे के항ि हमें केसं लेते हैं जैसे एक प्सक्राइब पर हमें inverse नहीं पालना तो हम क्या करेंगे inverse of s square हमें क्या इस total function का तो आता नहीं हमें one upon inverse of one upon s square plus a square का तो आता है क्या होता है one upon a sin 80 तो हम इसका करेंगे क्या होगा one upon a sin 80 अब हम इस वाले एक formula का योज करेंगे कि अगर f s को one upon s से multiply कर देते हैं तो उसका क्या होता है integral होता है अगर हम इसको क्या करते है लेप्लस of inverse of one upon s square plus a square से डिवाइट कर दिया क्या होगा इंटेग्रल जीरो से टी वन अपन ए साइन ए यू ए यू टीके जगा बस समने यू रखा वन अपने तो कॉंसेंट अब आ रहा जाएगा साइन का इंटेग्रल क्या होता है integral of sin x dx से होता है minus cos x तेवा जाएगा minus cos au divided by a integral limit 0 से t यह a से multiply होकर a square होगे minus 12 आगे cos 80 minus upper limit minus lower limit cos 0 क्या होता है 1 होता है minus 1 upon a square cos 80 minus 1 यह अगा किसका लाए plus of inverse of 1 upon s into s square plus a square अब हम में function में एक बार और से multiply करना है तो क्या हो जाएगा inverse of 1 upon s into s square हो जाएगा s square plus a square हम क्या करेंगे इसका integration करेंगे 0 से t minus 1 by a cos au minus 1 du a square हो यहाँ पर minus 1 by a square तुक बाहर हो जाएगा cos का integral क्या होगा sin au upon a minus इसका क्या हो जाएगा u 0 से t limit 0 से t हो गया अब हम में limit put करना है upper limit minus lower limit upper limit हो जाएगा sin a t by a minus t यह हो गया upper limit हमारा minus lower limit lower limit क्या है 0 sin 0 0 हो जाएगा और यह तो 0 0 हो जाएगा यह 0 इसको कुछ करना है नहीं हो t t हो गया अब हम इसको क्या करेंगे रख सकते हैं क्या sin a t a q minus में और यह minus minus plus हो जाएगा plus t upon a square इसको क्यों एक सकते हैं t upon a square minus sin a t upon a q यह गया मारा क्या laplace of inverse of inverse laplace of s square into s square plus a square यह गया मारा इसको क्यों तो हमने लेगा कि inverse of laplace निकलना हो f s जो one by s से डिवाइड हो उसका क्या करेंगा मैं integral करना होगा एक और question अगर लेना चाहता हम लेशकते हैं एक और question लेते हैं जैसे find inverse of 1 upon s into s plus 1 का whole के आपको यह formula याद है i think over s minus a power n का inverse क्या होता है e power a t t power n minus 1 n minus 1 का factorial यहाँ पर देखिए same as it is जो ही है तो हमें लैपलस निकाल निकालना है हम क्या करेंगे इसका पहले निकाल लेंगे inverse और फिर 1 upon s से डिवाइड वाल प्रोपर्टी क्यों यूज करेंगे यहाँ पर क्या हो जाएगा minus t t पर पावर यहाँ पर n के जाएगा क्या है 3 है 3 minus 1 2 यह 2 factor हो रहे है तो यह क्या हो गया 1 upon 2 e पर पावर minus t और t square अब हमेले आप inverse इसका निकालना है तो 1 upon s into s plus 1 का whole cube यह क्या हो जाएगा इसका integral हो जाएगा 0 से का t 1 upon 2 e पर पावर minus u और u square du k square पी लिख सकते है 0 से t e पर पावर minus t t square dt 1 upon 2 अब आप इसे u and v वाले फर्मूला पर ब्रेक कर देजे simply first function इसको मांग लेजे second function इसको first यह और यह second case kind अगर आप इसको integrate किजिएगा integrate करने के बाद आपको क्या आजागा first function first function कुछ को जाएगा e square इसको integrate किए t e पर पावर minus t divided by minus 1 minus first function को differentiate करते है 2t इसको integrate करते है e पर पावर minus t divided by minus 1 और यह total वाले को क्या करते हैं हम इंट्रिगेट करते हैं इसको पावर minus t plus 2 इसमें क्या हो जागा first function t को ले ले लेंगा second function yes first function as it is e power minus t divided by minus 1 minus इसको differentiate किए 1 वा इसको integrate किए यह है e पर पावर minus t divided by minus 1 यह minus minus होगे यह plus और इसको फिर हम लोग ने integrate किया 0 से t यह होगा 1 by 2 minus t square e पर पावर minus t plus 2 minus यह minus यहाँ पर जाएगा minus t e पर पावर minus t और इसको integrate करेंगा तो क्या जागा e पर पावर minus t divided by minus 1 तो minus 0 से t अब हमें क्या करना है limit put करना simply 1 upon t अपर limit t है t t के जागा t put करेंगा minus t square e पर पावर minus t plus यहाँ minus है नहीं minus minus होज़ा minus 2 t e पर पावर minus t minus 2 e पर पावर minus t law limit क्या हमारे 0 है यह 0 होज़ागा यह भी 0 होज़ागा और यह इस पर अगर 0 रखें e पर पावर 0 क्या होज़ागा 1 होजागा minus 2 क्योंकि यह 1 होगा और यह 2 से multiply हो जाएगा जाएगा माइनस 2 लेकिन प्लस 2 होगा क्योंकि यह upper limit होगे minus lower limit करना है तो यह तो minus 2 होगा नो क्योंकि यह minus 2 होगा minus 2 minus 2 plus 2 हो जाएगा अपर limit minus lower limit होगे 1 upon t अब देखे कुछ समोरा है t square 2 से अगर आप इसको डिवाइड कर देजे तो यह भी 2 कर जाएगा यह भी कर जाएगा 2, 2 2 आप कामन ले सकते हैं यहाँ पर अब आपको इसको 2 से डिवाइड कर देखे एगा टेवन प्लस minus t square e by power minus t divided by 2 minus t e by power minus t minus e by power minus t plus 1 आप इसको डिवाइड देजे 1 minus t square e by power minus t divided by 2 minus t e by power minus t minus e by power minus t अगर आप इसको एक स्टप और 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 आगे एक्टेंट करना चाहते हैं पर पावर minus t और minus में आप सब में यहाँ पर कॉमन है तो अगर आप उसको कॉमन ले ले तो t square by 2 प्लस t और प्लस 1 ऐसे भी लिख सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर आपका अन्स आ से ता यहाँ पर एज इस बस देखने में से लग रहा है यह थुरा सा अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा देन लाइक और फर्गोड तो सब्सक्राइब